हेले स्प्रेंड एक बाफ फेट से आप सभी का स्वागत आपके अपने योड़ के अन्वाइट सब्टेक्टों में इस पर आज की स्वीडियो में बात करूँगा दिसंबर 2021 के टमड एक्साम के रिजल्ट के बारे में बिकॉज ये काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है आपके एक्साम पॉइंड यूसे जो आने वाले एक्साम है बिकॉज बहुत सारे ऐसे इस्प्रेंट है जिनको ये डर है कि क्या पास हो पाएंगे या नहीं क्योंकि रिजल्ट आएगा तब क्लेरिफाई हो पाएगा आप में से बहुत सारे इस्प्रेंट ने ये क्वैरी पूछे है इस पेसे पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इसमें आपको प्रूप के साथ में कम्प्लीट इंफॉर्मिशन देने वाल हूँ आपको करना क्या है इस वीडियो को कम्प्लीट देखना है साथ ही वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर देना है और इस पिरकार से जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से subscribe करें साथ ही साथ में जो bell icon है उससे दवाले और all पर set कर दे ताकि आने वाली सभी वीडियो के update आपको मिलती रहे अब आईए main मुद्धे पे आते हैं जो की है आपके determined exam का result देखिए आपको पता होगा कि आप में से बहुत सारे ऐसे strand है इनको अभी doubt है कि सर exam में pass होंगे या नी तो यह doubt कब clarify होगा जब आपका exam का result आ जाएगा तो result कब आएगा उस पे बात कर लेते हैं exactly बताता हूं कि आपका result कब announce किया जाता है वैसे हम policies की माने जो इगनू की है ना उसमें यह कहा जाता है कि आपकी यह जो next आने वाले exam है termed exam जैसे अभी December 2021 के termed exam conduct की जा रहे हैं इगनू की ओर से तो आने वाले जो exam है June 2022 के termed exam उससे पहले इगनू की ओर से policies हैं कि आपका result announce कर दिया जाता है number one point number eight में यह साब तोर पे mention है मैं एक बार read भी कर देता हूँ although all effort will be made to declare the result in time there will be no winding on the university to declare the result of the last examination before the common state of next examination the student may therefore fill up the examination form without necessary waiting for the result and get it cancelled at later date देखो कई बार होता गया है कि आपका result नहीं आता termed exam का form आ जाता है next वाले का तो आप लोग चाहें तो form को fill कर सकते हैं अगर आप इस doubt में की pass नहीं हो पाएंगे तो आप फिल कर सकते हैं और जब आपके exam का time आएगा तो वहाँ पे आप cancel भी कर सकते हैं में कोई issue नहीं होगा और आपकी fees भी वहाँ पे मिल जाती है वापसी तो कोई दिक्कत नहीं होती तो यहां पर exam जो आपका result है उसकी date नहां से clarify होती कि exam से पहले यानि की June 2022 से आपका पहले result अनाउंस हो जाएगा जो अभी exam हो रहे हैं अब आईए बात कर लेते हैं exactly dates क्या रहेंगी उस पर क्योंकि यह तो आपकी एक general procedure है अब exact date पर आते हैं इसका result सबसे पहले कब अनाउंस किया गया इससे पहले आपको बता दू कि आपके जून 2022 के जो टर्मड exam थे वह आपके यहां पर आप देख पा रहे हैं यह date seat है जून 2021 के टर्मड exam की जो कि आपके तीन अगस से start हुए थे जो कि 9 September 2021 तक conduct किये गए थे सभी exams को अब इन exams का जो result इगनू ने declare किया था first update आई थी भाई 16 अगस को मतलब आप समझे जो आपके अगस में exam start हुए तीन तारिक से ठीक है उसके बाद में update आगई 16 अगस को पहली update रिजल्ट के regarding और इगनू की ऐसी कई सारी updates देखने को मिली है जो आप regularly इस पोर्टल पे visit करके चेक कर पा आपके जो अभी वाले exam है जो December 2021 के टामड exam है उसका result भी जो पहली update है वो आपको इस मन्त में देखने को मिल जाएगी so make sure आप चैनल पर बने रहें सभी updates के लिए जैसे अपडेट आएगी आपको हमारे चैनल के माद्यम से और हमारे पोर्टल के माद्यम से information दे दी जाएगी information bulletin में तो आप चैनल पर और हमारी website पर विजिट करते रहें ताकि आपको आने वाले जो भी updates है एगनू से related वो आपको समय पर मिलती रहें इसके लावा आपको यहां से clear out हो गया कि आपके result कब आएगा तो उनी student के साथ में भी share कर दो ताकि उनको भी information मिल जाए जिनको यह doubt है कि result कब declare किया जाएगा तो पहली update आपकी इस month में आ जाएगी सो make sure आपको यहां से clear out हो गया हो तो इस पीडियो को like कर दें अगर पसंद आईए तो इस पीडियो को share भी कर दें सभी information के साथ में साधी कोई भी query and suggestion है तो comment box में या फिर social media किसी भी platform के दिए आप हमसे contact करके अपने doubt square and suggestion को put कर सकते हैं इस पीडियो में इतना ही पसंद लिए तो like करें साधी इस पीडियो को share भी कर दें मिलते हैं एक और अपडेट और एक और वीडियो में तक तक लिए जाहें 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 वारत बाए दोस्तों